Okay, so good evening everyone. So कल हम लोगों ने कौन से कौन से कंसेप्ट समझे थे? टेल मी कल कौन से कौन से सब्जेक्ट्स हमने कंसेप्ट समझे थे? आवाज आ रही है सभी को मेरी? एवरीवन? डिमांड समझा था हम लोगों ने और फैक्टर्स अफेक्टिंग डिमांड, ठीक है। आज हम लोगों को समझना है डिमांड फंक्शन, ठीक है। डिमांड फंक्शन क्या है? देखो कल जितने भी हम लोगों ने फैक्टर्स समझे थे ना, उसी चीज के ऊपर है बस, कि उसकी वजह से डिमांड में क्या-क्या असर आता है। देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, सबसे पहले हम लोग फॉर्मूला देखेंगे और उसके बाद हम लोग है ना डिमांड फंक्शन का ये पैराग्राफ समझेंगे। देखो यहाँ पे क्या दिया हुआ है आपको, डीएक्स दिया हुआ है। डीएक्स मतलब डिमांड फॉर कमोडिटी एक्स, ठीक है। डीएक्स यहाँ पे क्या सपोज किया है, डिमांड फॉर कमोडिटी एक्स, फिर इक्वल्स टू की साइन लगाई है और फिर फंक्शन एफ फॉर फंक्शन, देखो आ गया ना एफ फॉर फंक्शनल नोटेशन। अभी यहाँ पे क्या किया है, इक्वल्स टू सामने कौन सी चीजें रखी है, जैसे पी एक्स, पी एक्स क्या है, price of commodity X, P Y price of related commodity, अपने ने वो पढ़ा नहीं था कोलगेट पेप्सोडेंट, तो उसकी वजह से भी इफेक्ट आता है डिमांड में। फिर पीई, पीई मतलब expectation regarding future price, T, T मतलब टेस्ट एंड प्रेफरेंस, वाई देखो इकोनॉमिक्स में है ना, वाई को हम लोग क्या गिनते हैं, इनकम। वाई को क्या हम लोग देखते हैं, इनकम, कंज्यूमर्स इनकम, ये वाई। और यू मतलब अदर फैक्टर्स, कोई भी अदर फैक्टर्स। अब यहाँ से ये फॉर्मूला से आपको क्या पता चल रहा है, कोई मुझे बता सकता है? ये बीच में इक्वल्स टू है और इधर साइड डिमांड है और इस साइड सारे फैक्टर्स है, इससे क्या शो हो रहा है? हम लोगों ने एक मैथमेटिकल इक्वेशन फॉर्म में कल जितनी चीजें समझी थी वो इक्वेशन फॉर्म में आके रख दी है। सो कोई मुझे बता सकता है कि ये क्या है, ये क्या हो रहा है, इसका मतलब? एनीवन, यस और नो? इस साइड सारे फैक्टर्स रखे हैं और इस साइड डिमांड रखी है। फैक्टर्स मतलब इससे क्या हो रहा है, दोनों के बीच में इक्वल्स टू लेकर आए हैं। यहाँ पे ऐसा बोल सकते हैं हम लोग कि ये जो फैक्टर्स है, ये फैक्टर्स की वजह से या तो डिमांड इंक्रीज होगी या तो डिमांड डिक्रीज होगी। यस और नो, टेल मी।
ये सारे फैक्टर्स की वजह से किसके ऊपर इफेक्ट आएगा? डिमांड के ऊपर इफेक्ट आएगा। यस और नो? देखो प्राइस अगर कुछ भी चेंज होता है तो डिमांड चेंज होगी, या प्राइस ऑफ रिलेटेबल गुड, जैसे पेप्सोडेंट की प्राइस में कोई चेंज होता है तो भी कोलगेट के उसमें चेंजेस, डिमांड में चेंजेस आ जाएगा। फिर अगर से फॉर एग्जांपल एक्सपेक्टेशन चेंज हो जाती है कोई भी फ्यूचर प्राइस रिलेटेड, कि भाई से फॉर एग्जांपल ऐसा लगता है कि कोलगेट की प्राइस फ्यूचर में बढ़ जाएगी तो भी डिमांड पे चेंज। फिर लोगों का टेस्ट या प्रेफरेंस चेंज हो गया तो भी कोलगेट के ऊपर, कोलगेट की डिमांड के ऊपर चेंज। लोगों की इनकम चेंज हो गई तो भी कोलगेट की डिमांड पे चेंज। सो यहाँ पे मैं एक्स कोलगेट ले रही हूँ फॉर एग्जाम्पल। तो अभी बताओ ये फैक्टर्स की वजह से इफेक्ट किस पे हो रहा है? या तो डिमांड बढ़ रही है या तो डिमांड कम हो रही है। यस और नो? तो ये हम लोगों ने क्या किया है, एक इक्वेशन फॉर्म में हम लोग लेकर आए हैं, एक साइड डिमांड दूसरे साइड सारे फैक्टर्स, एक पूरे पर्टिकुलर मैथमेटिकल फंक्शन में हम लोग इस चीज को लेकर आए हैं जिसको बोला जाता है डिमांड फंक्शन। और कुछ भी नहीं है, सारे फैक्टर्स को एक साइड कर दो और उन फैक्टर्स की वजह से क्या होगा, डिमांड या तो ऊपर होगी या तो नीचे होगी, या तो एक्सपांड होगी या तो कॉन्ट्रैक्ट होगी। ठीक है, अभी हम लोग पैराग्राफ समझते हैं कि पैराग्राफ में क्या लिखा है। देखो यहाँ पे the cause and effect relationship between the variables. Variables मतलब क्या होता है? वेरिएबल मतलब जैसे प्राइस वेरिएबल है, डिमांड वेरिएबल है, फिर इनकम वेरिएबल। वेरिएबल मतलब चेंज होना, ऐसी कोई चीजें जो चेंज होती रहे और उनके बीच में cause and effect relationship. Cause मतलब ये देखो फैक्टर्स को हम लोग क्या बोल सकते हैं, कॉज भी बोल सकते हैं। ये सारे फैक्टर्स है, ये सारे डिटर्मिनेंट्स है, ये सारे कॉज है, इनकी वजह से किसके ऊपर इफेक्ट आ रहा है, ये कॉजेस, ये फैक्टर्स की वजह से किसके ऊपर इफेक्ट आ रहा है, किसके ऊपर इफेक्ट आ रहा है, डिमांड पे। तो डिमांड और ये जितने भी इधर फैक्टर्स है वो सब क्या है, वो सब वेरिएबल्स है, और इनके बीच में हम लोग कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप निकाल रहे हैं कि इस प्राइस की वजह से डिमांड में क्या इफेक्ट आया। प्राइस is a cause और अ फैक्टर, उसकी वजह से डिमांड में क्या इफेक्ट आया। तो इनके बीच में क्या हो रहा है, वेरिएबल्स के बीच में कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप हो रहा है, यस और नो?
एक की वजह से दूसरे पे क्या इफ़ेक्ट आया। सो cause की वजह से दूसरे वेरिएबल में क्या इफ़ेक्ट आया। तो इसको कॉज एंड इफ़ेक्ट रिलेशनशिप यहाँ पे एस्टेब्लिश किया गया है। Between the variables can be express in a functional notation, मतलब मैथमेटिकल यहाँ पे रिलेशन लेकर आए हैं हम लोग डिमांड और वेरिएबल्स के बीच में, दूसरे वेरिएबल्स के बीच में, दूसरे फैक्टर्स के बीच में। देखो demand function specify, demand function क्या स्पेसिफाई करता है? अ फंक्शनल और a mathematical relationship between demand for a good, ये डिमांड फॉर अ गुड मतलब ये X, demand for X and the determinants of this demand, ये सारे के सारे क्या है यहाँ पर डिटर्मिनेंट्स है, इनके बीच में मैथमेटिकल रिलेशनशिप मतलब जिसको बोला जा सकता है cause and effect relationship establish हो रहा है, क्योंकि एक की वजह से दूसरे पे असर आ रहा है, प्राइस की वजह से डिमांड पे असर आ रहा है, इनकम की वजह से डिमांड पे असर आ रहा है, टेस्ट एंड प्रेफरेंस की वजह से डिमांड पे असर आ रहा है। ठीक है, सो इनका क्या हुआ, cause and effect relationship establish की है डिमांड और फैक्टर्स के बीच में। It represents the demand for the good is a dependent. Demand किसके ऊपर डिपेंड है? बहुत से फैक्टर्स जैसे प्राइस ऑफ अ गुड, क्योंकि डिमांड यहाँ पे डिपेंडेंट क्यों बोल रहे हैं, डिपेंड ही है ना। प्राइस चेंज हुआ, प्राइस अप हुआ तो डिमांड क्या होगा, चेंज, डिक्रीजिंग हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल प्राइस रिड्यूस हुआ तो डिमांड क्या होगा, इंक्रीज हो जाएगा। मतलब डिमांड क्या है, डिपेंडेंट है ना। अगर प्राइस में कुछ चेंज हुआ तो डिमांड में चेंज होगा। अगर लोगों का, कस्टमर्स का टेस्ट एंड प्रेफरेंस चेंज हुआ तो डिमांड चेंज। अगर income of a consumer change हुई तो demand change. Price of related goods, जैसे पेप्सोडेंट का प्राइस अगर चेंज हुआ तो डिमांड चेंज होगी। सो ये क्या है, functional relationship, mathematical relationship between demand and factors, उसको बोला जाता है डिमांड फंक्शन। समझ में आ रहा है हर किसी को, एवरीवन? देखो इसकी डिफाइन ये रही, हाँ, demand function specify a functional और a mathematical relationship between the demand for a good and its determinant for of its demand. ठीक है, अब यहाँ पे एक लास्ट पॉइंट बोलिए, मार्केट डिमांड, क्योंकि हम लोगों ने एक और फैक्टर देखा था, that is size of पॉपुलेशन, लेकिन वो इंडिविजुअल डिमांड में नहीं आएगा। मतलब जो एक इंसान डिमांड करता है ना, उसमें नहीं आएगी बात। ये साइज ऑफ पॉपुलेशन कहाँ पे आएगा? Whenever there is a market demand, मतलब पूरा मार्केट डिमांड से फॉर एग्जाम्पल होगा ना, तो चेंजेस होंगे ओवरऑल। साइज ऑफ पॉपुलेशन की वजह से पूरे मार्केट डिमांड पे चेंज आएगा। पॉपुलेशन अगर बढ़ेगी, पॉपुलेशन एक थोड़ी बढ़ती है, पूरे देश की पॉपुलेशन बढ़ेगी ना। सो अगर पॉपुलेशन बढ़ती है तो मार्केट डिमांड पे असर आता है, इंडिविजुअल डिमांड पे नहीं। देखो क्या लिखा है, market demand also depends upon the size of population. Demand function can be shown as an under. तो यहाँ पे हम लोगों ने पहले ही डिमांड फंक्शन देख लिया, ठीक है। देखो इकोनॉमिक्स क्या बताता है, इकोनॉमिक्स स्टडी करता है relationship between the price and demand for various purposes. देखो ये वाला जो रिलेशन है ना प्राइस एंड डिमांड का, वो most of, most of time economics में यूज किया जाता है। इसकी वजह से अभी हम लोग नेक्स्ट कंसेप्ट पढ़ेंगे, that is law of demand. Law of demand में यही रिलेशनशिप बताया है, price and demand for a good is studied by assuming all other, uh, demand determinants as given as a unchange. अभी हम लोग नया कंसेप्ट पढ़ेंगे। This concept is the one of the most IMP concept ever. देखो ये चैप्टर है ना डिमांड वाला चैप्टर, वो आप कॉलेज में जाओगे ना तो भी, एक मिनट एक मिनट, ये जो डिमांड वाला चैप्टर है कॉलेज में जाओगे तो भी ये चैप्टर आएगा। सेमेस्टर वन में बीकॉम जब करोगे ना आप, से फॉर एग्जांपल बीकॉम कर रहे हो या बीबीए कर रहे हो, कुछ भी आप करोगे ना, आपको डिमांड चैप्टर फिर से आएगा और उसके अंदर फिर से ये law of demand समझाएँगे अपने को। तो law of demand आपका जो एग्जाम होगा ना फर्स्ट टर्म का, या फिर से फॉर एग्जांपल ये चैप्टर अगर टेस्ट में होगा, तो ये वाला क्वेश्चन फाइव मार्क में पूछना है, मतलब पूछना है सामने वाले को, कुछ भी हो जाए। That is very very important question, law of demand. Always most of times हम लोग यही कंसेप्ट पे चलते हैं। जो भी अपने को इन फ्यूचर, जैसे फॉर एग्जांपल कोई गवर्नमेंट एनालिसिस करती है, कुछ भी करती है ना, तो ये law of demand को ध्यान रखती है, ठीक है। सो हम लोग law of demand समझते हैं। law of demand क्या है? law of demand basic एकदम रिलेशन बताता है। law of demand principle क्या बताता है? रिलेशनशिप किसके बीच में? Price and demand.
इन दोनों का रिलेशन बताता है कि प्राइस और डिमांड के बीच में क्या रिलेशनशिप है। लेकिन यहाँ पे एक कंडीशन आती है कि देखो, कोई भी इकोनॉमिक्स में थियोरी हम जब पढ़ते हैं ना, तब कुछ चीजों को हम लोगों को क्या रखना पड़ता है, कांस्टेंट रखना पड़ता है, अनचेंज, मतलब उसमें कोई चेंजेस नहीं हो रहे, ऐसा हमको अज्यूम करना पड़ता है। क्योंकि आप सभी को पता है कि मार्केट में आए दिन चेंजेस होते रहते हैं, कंज्यूमर्स की इनकम चेंज हो जाती है, लोगों का टेस्ट प्रेफरेंस चेंज हो जाता है, prices of substitute goods up downing चलते रहते हैं, समझे। तो हम लोग अगर ऐसे चेंजेबल एनवायरनमेंट अगर हम लोग देखेंगे, इकोनॉमी देखेंगे, तो हम लोग कंसेप्ट नहीं समझ पाएँगे। इस वजह से law of demand में हम लोग क्या करते हैं, प्राइस के अलावा जितने भी अदर फैक्टर्स थे ना, उनको क्या कर दिया है, कांस्टेंट कर दिया है। क्या बोल रही हूं मैं, प्राइस के अलावा जितने भी फैक्टर्स थे उनको क्या कर दिया, कांस्टेंट, मतलब उनमें कोई भी चेंज नहीं आ रहा है, मतलब कंज्यूमर की इनकम में कोई चेंज नहीं आ रहा है। हमको ऐसा अज्यूम करना है, समझे, हमको ऐसा सोचकर चलना है। कंज्यूमर की इनकम में कोई चेंज नहीं आ रहा है, टेस्ट एंड प्रेफरेंस में कोई चेंज नहीं आ रहा है कस्टमर के, सब्सटीट्यूट की, सब्सटीट्यूट गुड की प्राइस कोई ऊपर नीचे नहीं हो रही है, ठीक है। तो other factors affecting demand remains constant, और उसके बाद हम लोग यहाँ पर रिलेशनशिप बताते हैं प्राइस एंड डिमांड का। इसकी डिफाइन क्या होगी, सबसे इजी डिफाइन है law of demand की, क्या, अदर फैक्टर्स रिमेन कांस्टेंट, ये हम लोगों ने डाल दिया, यहाँ से मैं शुरू कर रही हूँ इन्वर्टेड कॉमास में, other factors remains constant if price of a product increases, अगर प्राइस ऑफ अ प्रोडक्ट बढ़ता है तो डिमांड क्या होगी, tell me what will happen to demand. Demand decrease word use नहीं करेंगे, यहाँ पे वर्ड यूज किया जाता है कॉन्ट्रैक्ट। कॉन्ट्रैक्ट का मतलब ही यही होता है, कम हो जाना, डिमांड कम हो जाना। If price of a particular product increases, demand of that particular product contracts, समझे। और रिवर्स कर दूं अगर मैं ये तो, if Price of a product decreases, demand, what will happen with demand? Demand expands. क्या हो जाएगी डिमांड? एक्सपांड्स, बढ़ जाएगी जैसे ही प्राइस कम होगी। मतलब law of demand में हम लोग क्या बता रहे हैं? सिर्फ प्राइस एंड डिमांड का रिलेशन, बाकी सारे फैक्टर्स को हम लोगों ने रखा है constant, no change in other factors, and this principle can be termed as law of demand. जो प्रिंसिपल आपको रिलेशनशिप बताता है प्राइस और डिमांड का, क्या बोल रही हूँ मैं? जो प्रिंसिपल आपको रिलेशनशिप बताता है प्राइस एंड डिमांड का, लेकिन दिमाग में क्या चीजें रखकर, other factors, other determinants remain constant. उसके बाद प्राइस और डिमांड का रिलेशनशिप बताया, उस प्रिंसिपल को, उस कंसेप्ट को, उस थियोरी को हम लोग बोलते हैं law of demand. Everyone clear with this definition of law of demand? क्या बोल रही हूँ मैं? Everyone clear with this concept? Yes और no? Any doubt related to this? Tell me. जी जी बोलो। फर्स्ट पैराग्राफ कौन सा? मतलब मैंने तो अभी तक पढ़ा ही नहीं है कुछ भी। ये अदर फैक्टर्स, अच्छा देखो यहाँ पर आ, हम लोग क्या अज्यूम कर रहे हैं? We are assuming that all other factors other than price, price को छोड़कर जितने भी दूसरे फैक्टर्स हैं उनमें कोई भी चेंजेस नहीं आ रहा है। हम लोगों को ऐसा समझ के चलना है। क्या बोल रही हूँ मैं? इकोनॉमी में जितने भी दूसरे फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं डिमांड को, चाहे कंज्यूमर इनकम हो, चाहे टेस्ट एंड प्रेफरेंस हो, चाहे प्राइस ऑफ सब्सटीट्यूटेबल गुड्स हो, चाहे एक्सपेक्टेशन रिगार्डिंग फ्यूचर प्राइस हो, ये सारे factors we are assuming that they are not change, they are as it is. Consumers की इनकम में कोई चेंज नहीं हो रहा है, टेस्ट एंड प्रेफरेंस कंज्यूमर का बदल नहीं रहा है। हम लोगों को ये सबको अज्यूम करना है कि भाई ये इसमें कोई भी चेंजेस नहीं हो रहे हैं। और उसके बाद हम लोगों को रिलेशनशिप बताना है किसका, प्राइस एंड डिमांड का। If a price of a product increases, demand contracts, and if a price of product decreases, demand expands. और इस प्रिंसिपल को, इस थियोरी को हम लोग बोलते हैं law of demand. Now clear with this concept? देखो अब मैं पढ़ती हूँ law of demand को, मुझे सिर्फ इंट्रो देना था। देखो क्या लिखा है, the principle explaining the relationship between price and demand for a good. इधर तक तो अपने को समझ में आया कि ये प्रिंसिपल हम लोगों को रिलेशन बता रहा है प्राइस एंड डिमांड का। कीपिंग the effect, क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, कीपिंग the effect मतलब दिमाग में ऐसी चीजें रखनी है, ऑल अदर डिटर्मिनेंट्स, प्राइस को छोड़कर बाकी के जो भी डिटर्मिनेंट्स है, जो भी फैक्टर्स है, they are constant, they are unchanged, they are not change, is called law of demand. In this law, price is a cause. Price क्या है? प्राइस वजह है। प्राइस क्या है? कॉज मतलब वजह, समझे? प्राइस क्या है? वजह। प्राइस की वजह से डिमांड में क्या इफेक्ट आ रहा है, तो यहाँ पे प्राइस क्या है? Price is a cause and demand is the effect variable, समझे? यहाँ पे दो वेरिएबल का रिलेशन बता रहे हैं ना, price and demand. Price is a, price क्या है? एक मिनट, हाँ।